फुड़ी का जिनको है नशांव वो सोना धून दोन लेते हैं खुदावाले कहीं खाकी वई दोना धून लेते हैं मुसलसल पात्वा के घर में जब चुरहा नहीं जलता अली मुश्किल कुषा मस्जिद का को न धून लेते हैं नारे सिप्थे नारे रिसाला तक्रीर सुनेंगे लेकिन तक्रीर सुनने से पहले एक बार सब लोग आला हदरत के नाम पर वेदार हो जाए अपने हाथों पर फ़जा में लह रहाएं नारए टक्बीर अपने हाथों को उठाएं आर कि शालत मस्क ए आला हदरत बारा मदीना कॉन फरेंड अल्मा नो मान अव्टर फाइफ उल्जमानी नारए टक्बीर नारा ए रिजालत कले में प्यास का सेरा समेट लेता है जो एक मश्ड में धर्या समेट लेता है महाद जंग से आती है जब सदाए जहाद तो फकीर अपना मुसल्ला समेट लेता सुने अजरा वस्वाद वस्वाद अला स्य्दिल मुर्सली वा अलिही वसहबिही वहिपिही वदुर्यतिही वमिल्लतिही ज्माईी अम्मा बाद फाउद बिल्लाही मिन श्शेटान रुजीम बिस्मिल्लाही र्रह्मान र्रहीम वला तहिन वला तह्जन वन्तुम अलाओं इनकुंतुम मुमिनी सदक अल्लाहु लजीम वबल्लगना रसूलहु नबी लहबीब लातुकु अमीनु करीम जान है इश्क मुश्टफा रोज फुजू करे खुदा जान है इश्क मुश्टफा रोज फुजू करे खुदा जिसको हो दर्द का मज़ा नाजे दवा उठाए कि यारभ दिले मुस्लिम को वो जिन्दा तमना दे जो कल्ब को गर्मा दे जो रूह को तड़ पा दे बिच्ड़े हुए आहू को फिर सुवे हरम ले चल इस शहर के खुगर को फिर वुश्टे सहरा दे खुदी का सिर्रे नहां ला इलाह इल्लाह खुदी है तेख फसां ला इल्लाह ये नगमा फसले गलो लाला का नहीं पाबं बहार हो के खिजां ला इलाह इल्लाह ये दोर फिर से बराहीम की तलाश में है सनम कदा है जहां ला इलाह इल्लाः अगर चे बुद हैं जमाइत की आज तीनों में मुझे है हुक्म यजा ला इलाह इल्लाः हजराद आप हजराद की खुबसूरत समात मेरी खिताबत के मुश्कुराते हुए वुजूद से मुसाफा और मौानका करने को बेताब है अल्लाः करे कि आज की ये पाकीजा बेठ़ट और ये खुशूरत महौल और खुशूरत महौल में जो सारी बाते हों हम तमामी हजराद के लिए दुनिया में भी काम्याबी का जीना बन जाए और आखरत में काम्याबी का सर्माया बन जाए जमात एहल सुन्त के कई बावाकार चेहरे मिंबर नूर पर जल्वागर हैं जो अपने इल्मी तंतनो तंतराग के साथ मेरी खिताबत के वजूद को पुश्ट पनाही का सामान दे रहे हैं थोड़ी देर तक मैं आपसे गुफटगू करूंगा उल्माई एहल सुन्त के लिए कोई बात नहीं नहीं होगी बलके इनकी दुआओं का साहिबान होगा और आपसे मेरी गुफटगू होगी अल्लाह का बेपना इहसान है कि अल्लाह ने सारी तखलिकात और मखलुकात में हमें हजरते इनसान पैदा किया और हजार हजार सज़ए शुक्र उस पारगाहे रबुलिजद में कि इनसान पैदा किया और इनसान में साहिब इमान पैदा किया यानि दिल के दो हिस्से किये जाएं तो एक हिस्से पर खुदा की वहदानियत का परचम ला इलाह इल्लाव की सूरत में लहराएगा और दीुसरे हिस्से पर मुहमदुर्रसूल्ह की रिसालत का परचम नहायत ही तंतनों դंतराग के साथ अपनी अजमतों का परचम कालका हुआ नजर आएगा जो लोग मेरी तक्रीर सुनना चाहते हैं मैं उनसे बड़ी महबबत के साथ कहूंगा कि आप सुनने का मिज़ाज लेकर बेठिए ताके हम आप से कुछ बात कर सकें हम आप से गुफटवू कर सकें खिताबत के लवाजमात में जो कुछ है ला करे वो सारी चीजें हम आप तक पहुचा सकें पूरा मजमा हाथ उठाकर बोले सुभान अल्ला और जरा जी लगाकर बोले सुभान अल्ला आप तस मिनट मेरी बात समात फरमाएं इस टेज़ पर जितने भी बैठे उलमा हैं सब मेरे लिए रहनुमा हैं करम फरमा हैं और इन्हें बुजरुगों और दोस्तों की दौाओं का असर है कि मैं आपकी समातों के आंगल में कुछ देर तक अपनी खिताबत के फूलों की महद पेश कर रहा हूँ हजरात नकीब एहल सुन्नत शहज़ादाई शेरु अदब आप रुए इल्मुफन हजरते मौलाना हसंदजा अथर बुकारवी सहब जो रात की तनहाई में भी निकाबत के जुमलों से अपनी जुबानों अदब को जलुट का सामान देते हैं वो तश्रीफ रक रहे हैं हजरते ताज औरंगाबादी मौजूद है हजरते जफर औरंगाबादी मौजूद है हजरते तलहा को आपने से मात किया बावकार उलमा मौजूद है मैं आप से कुछ बाते करना चाहता हूँ आज आप अपने घर से कदम निकालिए और थोड़ी देर के लिए गोर कीजिए कि आज मौसल्मानों की हालत क्या है थोड़ी देर के लिए आप गोर करें घर से निकलिए तो महले में अपनी हालत देखिए महले से निकलिए शहर में अपनी हालत देखिए शहर से निकलिए इस्टेट लेबल पर अपनी हालत देखिए सुभाई सतह से उपर उठिये नेशनल लिबल हिंदुस्तान गीर पैमाने पर अपनी हालत देखिए हिंदुस्तान की सरहदो सीमा को थोड़ा सा फलांग जाईए और पूरी दुनिया के कैनवस पर आप अपनी तश्रीर का रंग देखिए उसके बाद फैसला कीजिए कि जिस जमात के बेटों की तारीक ये रही के सूशी रोटी खाते ते मगर काम्यावियों का परचम गाड़ते हुए र्राप थे जिस कौμ की तारीक ये रही के पेट पे पत्तर बांगते थे मगर हमेशा इनसानियत को मुस्कुराहटों का फूल देते थे जिस कौम के बेटों की तारीख ये रही के रहने को घर नहीं था मगर सारी इनसानियत के फकीरों को अमीरों की कोठरी दिया था आज वो इनसान जिसने काम्याबियों की नई नई तारीख लिखी थी आज उस कौम के बेटे जिस कौम के बेटों ने काम्याबियों की खुबसूरत लकीरे खेकी थी आज उस कौम के बेटों का खून पानी से भी जादा सस्ता क्यों हो गया है आज उस कौम के बेटों का हाल ये है कि आप जहां भी देखिए जिस तरह भी देखिए इस लहंदुस्तान से लेकर पूरी दुनिया में वो कौम जिस कौम के बेटों का सर धर से अलग करने के लिए एक पूरी टीम तैयार है वो किसी कौम के बेटों का सर नहीं है बलके वो कौम मुसलिम के बेटों के सर को काटने की तैयारी हो रही है वजा क्या है हम नाकाम क्यों हो रहे है वजा क्या है हम एमलेस क्यों हो रहे है वजा क्यों क्या है हम पीटे क्यों जा रहे है हम तबा की की जा रहे हैं जिस कौम के पास कुरान जैसी किताब हो वो कौम तबा हो इससे बड़ी हैरत की बात क्या है अगर कोई ये कहे कि रोटी सामने है और हम भूके हैं तो ये हैरत की बात नहीं है अगर कोई ये कहे कि सामने पानी है और हम प्यासे रह गए ये हैरत की बात नहीं है उससे जादा हैरत की बात ये है कि मेरे पास कुरान है और हम ना काम है उससे जादा हैरत की बात ये है कि मेरे पास कुरान ऐसी मुकद्दस किताब है और हम है के तबाह हो रहे हैं जिस قوم के पास ऐशी किताब हो वो قوم तबाह हो जाए आखिर वजह क्या है इतने मुस्लमान बैठे हैं शायद कोई ऐश्यवसाग घर होगा जिस घर में कुरान नही हूं हर घर में कुरान होगा जुजदान में सजा हुआ खुरान होगा मगर क्या बात है कि हम लाकाम हो रहे हैं और क्या बात है कि इसलाम के वो बेटे सूखी रोटी खाकर भी कामियाब हो रहे थे मैं यहीं पर आप किसे बातें को आवाज देना चाहता हूँ पूरा मजमा हाथ उठा के बोले सिहान अल्ला किसी का हाथ जुका न रहे जी लगा के बोलो या रसूल अल्ला इस टेट पर बैटी भी मेरी विरादरी के पास भी अगर हाथ है तो मैं चाहूँगा आप भी थोली सी जिंदगी दे दिजिए और पूरा मजमा हसनी हात और हुसेनी हातों को पूरी कैफियत के साथ हवाओं में लहरा के पूरी मज्टी से कहे या रसूल अल्ला और मखबस से बोलो या हभीb अलला और कैफियत से बोलो या नभी अल्ला मैं आपको बताओं यहीं पर थोड़ी देर के लिए रुख जाओं पूरी दुनिया चाहती है किस तरीके से मुसल्मान बेटों के हाथों में भीक मंगो का कटोरा दे दिया जाए आज रशा की यहीं सोच है किस तरीके से लाई रहा इला लाह मुहमद रुसुल्ला पढ़ने वालों के हाथों में भीक मंगो का प्याला दे दिया जाए पूरी दुनिया इस सोच में है किस तरीके से इसलाम के बेटों को मोहताज बना दिया जाए किस तरीके से इसलाम के बेटों को भीक मंगा बना दिया जाए इसलिए के तारीख के पनों में हमने वो वाके आधी देखे है कि कितनी कोमیں इसी थी कि जिनके हाथ हों में भीक मंगों को प्लेंटे दिया गया तो اس गुम ने अपना मझग बेज दिया है उस قوم ने अपना नजरिया बेज़ दिया है उस قوم ने अपनी सोच को बेज़ दिया है उस قوم ने अपने अखीदे को बेज़ दिया है मेकर वाहरे इसलाम के बेटे वाहरे इसलाम की ये قوم कि जब जब इसलाम के बेटों के हाथों में कटोरा देने की सोच हुई है ते इसलाम के बेटों ने जवाब दिया है कि हम कटोरों से आगे नहीं बढ़े है हम भीक मंगो का प्याला लेकर आगे नहीं बढ़े है अब बिला ताखिर यहीं पर मैं आपको बात कह दू कि पूरी दुनिया चाह रही है कि इसलाम के बेटों को फकीर बना दिया जाए इसलाम के बेटों को मोताज बना दिया जाए इसलाम के बेटों के बेटों पे फिर से प्थर बांदिया जाए लगर यहीं पर बैठे बैठे टंके की चोट पर सीना ठोट कर बड़ी जिम्मे नारी के साथ हगाई की जमीत पे उतर के जमाली पूरी दुनिया इंशानियог को पेगाब के ना चाहता है एवाशा तू भी सुन ले एए अमरीका तू भी सुन ले एब्तानियआ तू भी सुन ले एए अफरीका तू भी सुन ले और हिंदोष्टान में चपन इंचे की छाती लेकर अपनी कामियाबियों के डंगे पीटने वाले सुले इसलाम कभी भी इसलाम कभी भी दौलत से आगे नहीं बढ़ा है इसलाम कभी भी तिजाउरी के खनकते हुए सिंकों की चमक पे आगे नहीं बढ़ा है इसलाम कभी भी सोने और चांदी की जंकार की पुलिया पर आके नहीं बढ़ा है बलके जासतों तो जुमलाते तो कुछ लोग कहीं से है तो इसलाम के बेटों के पिलेंट से गोश्ट की बोटिया झीनना चाहते है तो जमाली के लिए कहिना चाहता है कि इसलाम गोस्ट की बोटिते नहीं फेला है इसलाम तो नभी की सूची रोटियों से फेला है इसलाम तो नभी की सूची रोटिते वाच का कहने जिन्दावाच वाच पूरा मजम adapted उठा के बोले सुभान अलला किसी का आग छुपाना रहे तुम्हें कर्मला के शहीदों का वास्ता है तुम्हें अली अजगर की मजलूमियत का वास्ता है तुम्हें अली अक्पर की जवानी का वास्ता है तुम्हें अभास के होसलों का वास्ता है पूरा मजवाद उखा के बोल दे सुभानला और तरब के बोलो या रसूल आला इसलाम केसी फगीरी से चला है? आओ मैं तुमें एक कहानी सुनाता हूँ अकर शीने में थड़कता हु세요 दर्द मंदील होगा तब मेनी ये कहानी सुनोगे अगर तुमको अपने इसलाम की कामवियों इसलाम की कामयाबियों के उन पन्नों से महबबत होगी जिन पन्नों पर तुम्हारी कामयाबियों की धरी लिखी थी तब मेरा ये वाकिया सुनोगे इसलाम पैसों से नहीं भैला है इसलाम सोने और चांदी की पुनियाद पर नहीं भैला है कल उतनी मस्जिदें नहीं थी कल उतनी मौलवी नहीं थी कल उतने मुसलमान नहीं थे जतने मुसलमान आज है मकर क्या बात है कि वो 313 थे हुकूमत करते थे आज करोडों हैं गुलामी कर रहे हैं वो क्या बात थी कि हम मुक्तसर थे मगर कामियाबियों के ज्छेंडे लहरा रहे थे तो आओ तुम्हे इस तुम्हे बताओ कि हम तलवारों से भी नहीं चले थे हम कीरों से भी नहीं चले थे हम और बारूद और पंग की बुन्याद पर नहीं चले थे हम मस्जिदों से भी नहीं चले थे हम सजदों से भी नहीं चले थे हम खानकाओं से भी नहीं चले थे अरे हम जब चले थे मक्के से तो ना कोई मस्जिद थी अगर सची बात है तो हाद उखाँ के बोले सुभाजिया कोई मस्जिद नहीं थी बहुत बड़ा पेगाम है अरे रपूवट के एलान के बाप तेरा साल तक मुश्टफा मक्के में रहे लाहुआखबर नगर तेरा साल तक कोई मस्जिद नहीं अशित्रीग आप कैसे नभी की जुल्फे गिरहगीर के शिकार हो गए कोई मस्जिद नहीं थी अशित्रा खवदीचा अपने अपने आपको नभी के बाजारे इसके में क्यों बेच दिया ए मुला एक काइनाद आपने अपने आपको नभी की गलियों का दिवाना क्यों बना दिया क्या नभी का सजदा देखा था क्या नभी की नमाज देखी थी क्या नभी की नियत देखी थी तो जवाब देंगे नभी का सजदा कहा देखा था नभी का तक्वा देखा नभी का किर्दार देखा था नभी का तबस्ब देखा था नभी का सब्र देखा था नभी का शुक्र देखा था नभी का प्यार देखा था कैसा था वो कैसा था नभी का वो सब्र का केवार तो जवाब मिलेगा पत्थर बरस्ते रहे पत्थर बरस्ते रहे मगर नभी ने दुआ दिया लास्टे में काते बिछाए जाते रहे मगर मुस्तफा ने दुआ दिया गंदगी का धेर धेर डाल दिया गया स्यदा फात्मस अपने बाबा का सर दोती है व्रोती है पाबा कियो ये लोकतंगं करते हैं आपको मुस्तफबा उस वक्ते भी बद्ड़ा नहीं करते बल्के बल्गे आटाटे पातिमा रो मर् अाज हमने सब कुछ समयचेने की कोशिश किया मगर नवी के कीरदार को अपनाने की कोशे। कि नभी के किरिक्तर को अपनाने की कोशिश नहीं किया हम सिर्फे दाव में रहे हम इ смских बातों में रहे तो भिर तारी नी पॉकार कर कर के दिस्ट तो दस्ट हैं हमने न भी की फधीरी की कहानी सुनिये सुनिये मुश्कुरा दिया है को मुश्कुरा कर सुभानला बोल दीजिए आओ तुम्हें अपने आखा की फखीरी की एक कहानी सुनाओ फखीरी की कहानी सिद्धीक है उमर है दोनों चले आ रहे है चेहरे का रंग बगला बगला है आखे कुछ अंदर की तरफ चली गई होट सूब के दोनों आ रहे हैं दोनों की नजर मुस्तफ़ा पे पड़ी दोनों की नजर आखा पे पड़ी आखा ने देखा का ऐए मेरे महभूब गलामों ऐए मेरे प्यारों चेहरा उतरा हुआ क्यूं है ऐए शिदीग परिशान क्यूं हो ऐए उमर होट सूब क्यूं गए तो दोनों बुजर्गों ने कहा आखा कई दिन से कुछ खाने को नहीं मिला भूका हूँ मैं इसलाम की फकीरी सुना रहा हूँ कई दिन से भूका हूँ सोचा कहीं से खाने का इंतिजाम हो जाएगा जब कोई इंतिजाम हो सका तो हम दोनों ने फैसला किया कि चलो चल कर आखा को देख ले आखा को देखेंगे और भूक मिट जाएगी आखा का दीदार करेंगे और भूक मिट जाएगी आखा ने गुलामों को देखा आँखों में आशू आ गए तडब गए रसूल पाग कहा शिद्धी क्या कमी थी आराम से खाते थे अच्छी जिन्दगी गुजारते थे उमर कमी क्या थी कामियाब मुस्कुराहटों के साये में जिन्दगी गुजारते थे मगर मेरे लिए तुमने आराम छोड़ दिया मेरे लिए तुमने आईशु इस्ड़ की जिन्दगी तरके कर दिया मेरे लिए तुमने इतनी परिशानिया उठाई आका ये कहते हैं और आखों में सावन भादो है फिर आका ने जो आगे जुमला कहा वो सुनो आका फर्माते हैं शिद्दीग उमर जो हाल तुम्हारा है वही हाल तुम्हारे नभी का अलाहु अक्पर जो हाल तुम्हारा है वही हाल तुम्हारे नभी का है अईसी सूरत में तो इसलाम रूका नहीं क्या कहने भूत थी मगर सलाम आगे बढ़ रहा था प्यास थी मेरे मुस्तिफा का इخलाख बहुत भाला था मेरे मुस्तफा का किरदार ना जवाब भा मेरे मुस्तफा का करेक्टर बेमिसाल था, आसका कुछ मेरे पास है, मगर शायद वो करिक्टर हमसे चूट रहा है, वो किरदार हमसे चूट रहा है, मस्जिदे तो है, मगर वो किरदार नहीं है, नमाज तो है, मगर वो किरदार नहीं है, मस्जिद तो बना ली शब भर में, इमा की हरारत वालों ने, मन अ अपना पूराना पापी है, बर्सों में नमाजी बन न सका क्या हूब अमीरِ फैसल को सनोशी ने पेखाम दिया तु नामों नसब कहे जाजी है, पर मुन कहे जाजी बन न सका जरूत इस बाग यह है, क्या हम अपने तिल को मुस्त districts की गलियों का भी कारी बना दे हम अपनी निगाह का मुस्तफा की गलियों का भी कारी बना दे वरना याद रख को पूरी दुनिया मारने पर तुली हुई है पूरी दुनिया तुमको तबाह करने पर तुली हुई है एक बात मैं आपसे कह रहा था मेरे घर में कुरान है कितनों ने कुरान को क्या समझा है याद रखना न्यूटन की थियूरी पढ़ने वाले न्यूटन की थियूरी बदल से बदलती रही है आइस्टन का नजरिया बदलता रहा है सो कुराद का फलसफा तूटता रहा है वो कुराद की गुफटगू खन्त होती रही है नगर जो किताब कभी नबदली और कभी नहीं बदली जा सकती है वही किताब कुरान है जो तुभारे घरों में है वही कुताब किताब कुरान है इस कुरान का माना क्या होता है कुरान का माना ही होता है ऐसी किताब जो हर वक्त परही जाए आईसी किताब जो हर वक्त तिलावत की जाए मेरे मुस्तफा के सीने नगुवत पर जो किताब उद्री है उसे कुरान कहते है और कुरान का माना ही है आईसी किताब जो हर वक्त पही जाए आईसी किताब जो हर वक्त तिलावत की जाए ये कुरान क्या है? कुरान कैसी किताब है जो अपने पढ़ने वालों को जमीन की पस्तियों से उठा कर आसमान की बुलदियों पे पहुंचा देती है यह कुरान कैसी किताब है जो इंसान के अंतर के दिल को इतना बदल देती है कि जो इन्सान रिजालत के गठे में गिरा होता है उसे वक्त का सुल्तान बना देती है ये किताब उसे वक्त का पाद्शा बना देती है ये किताब पूरा मजमाद उठां के बोले सुल्ण ला किसी कहा जुगा रहे जिर लगा के बोलो या रसुल ला अचीब किताब है ये कुरान और कुरान का माना ही ये है जो हर वक्ते पढ़ी जाए जो हर घरी पढ़ी जाए अब जड़ा देखो कुरान ऐसी किताब जो हर वक्ते पढ़ी जाए कुरान ऐसी किताब जिसकी इस्तिलावत हर वक्ते की जाए वाहरे निजामे उद्रक वाहरे लाही तानून कि अल्ला ने पांच वक्ते की नमाज रख दिया और नमाज असरे भी है नमाज में जोहरे भी है नमाज में मगरिब भी है नमाज में एशा भी है पांच वक्ते की नमाज है मेकर वक्ते देखो कहीं जोर है, कहीं मगरिब है, कहीं एशाख है, कहीं मगरिब है, कहीं फजर है जलिए पूरी दुनिया में कहीं न कहीं, कोई न कोई नमाज होती रहती है जब जब नमाज होगी, तब तब कुरान की दिलावत होगी तो रब ने जहाँ अपनी नबातत रखा है पूरे किताब पुरान मुकदस ये नभी की नात है ये नभी का तश्किरा है ये नभी का जिक्र है और अबातत खुदा की दिलावत पुरान की गोया के रब ने ये मिजाज दिया कि जहाँ जहाँ पर मेरी अबादत पाई जाएगी वही वही पर मुश्टफा की अजबत पाई जाएगी मुश्टफा का मकाँ पाया जाएगा नारे तक्बीर नारे रिसालत बहारे मदीना कॉन फरेंड मस्रक आला हदरत जश्क दस्तार हिब ये किताब है कुरान हमने तकों पे सजा के रख दिया इतनी अजीम उश्टफा किताब और हमने इस किताब की अहमियत निसाफ नहीं किया हमने सिर्फ और सिर्फ और सिर्फ और कुरान को ये समझा है के जाड़ भूग की किताब है हमने कुरान को सिर्फ और सिर्फ कुरान खानी की किताब अपने किरदार के समझ लिया है हमने कुरान को सिर्फ और सिर्फ शादी के मौके पर बेटी को जहेद में देने का एक तरीका बना के रखा है हमने कुरान केशी इस अजी मुशान किताब के साथ इंसाफ नहीं किया है आओ मैं तुम्हें कहानी सुनाता हूँ अगर चीने के अंदर दिल है तो फिर इस कहानी को सुना आज हमें नहीं हमें एसास नहीं कि कुरान केशी किताब है ताकूप पर रख दिया है आओ जरा पूछते हैं रशा के उन मुसल्मानों से ये रशिया जिसे आप कहते हो जिसे रूस आप कहते हो यहां से भी एक बार सो कोशिश किया था इस्तिराकियत के मानने वालों ने के पूरे रूस से पुरान को खत्मे कर दिया जाए पूरे रूस से इसलाम को खब कर दिया जाए रूस से मुसल्मानों का सफाया कर दिया जाए रूस के मुसल्मानों के घरों में कुरान दिखना नहीं चाहिए ये रशा की एक कामियाब बुलत सबस्वादिश थी गोर से सुनना इसलाम के बेतो इनी पत्थरों से चल कर जो तुम आसको तो आओ मेरे घर के रास्ते में कोई कहकशा नहीं है आप भूल जाएक मैं आपको हैसाओंगा आप ये जहन से निकाल दूएक मैं आपको कहकाओं की दुनिया दूँगा आप क्या क्या आप हसने वाले हैं कब तक हचते रहोगे जब तक तुम रोते थे दुनिया तुम्हारे रोने पर काम्यावियों की सनद लेती थी जब जब तुमने रोना चोड़ दिया है जब जब तुमने अपनी आपों को रब की बारगाव में परसाने से गुरेशए कर लिया है तब से तुम पीटे जा रहे हो तब से तुम मारे जा रहे हो काश तुमने रोना सीख लिया होता आओ नभी की जिन्दगी देखो उम्मत के लिए रोते हैं आओ शिद्धी की जिन्दगी देखो किस कदर रोते हैं आओ उमर की जिन्दगी देखो कितना रोते हैं, लगर तुम कितना रोते हो, तुम उसका भी तो एत्साब करो, इसलिए रोना बंद, इसलिए हसना बंद करो, और रोना शुरू कर दो, जिस दिन तुम रोना शुरू कर दोगे, खुदा की रहमत बलबल कर बलाए लेना शुरू कर देगी, खुदा की रहमत त मैं जिन्दाबाद जिन्दाबाद सुबहार एक अजीब मिदाश सा हो गया है लाकों रूपे जल्सों में खर्च होते हैं अरे ऐसे मुकर्रिर को बोलाया जाता है जो आपकी सिमात के उन धर्कनों को जिन धर्कनों में कामियाबियों के लोहुदा वाना चाहिए था आपको कह कहों से आपका फ्यूचर दबा कर रहे हैं और आप कहते हैं कि बहुत अच्छी गुस्तंगू हुई है आप कहते हैं बहुत अच्छा जलसा हुआ है हम उलमा से भी माजुरत के साथ कहेंगे कि अपने इस चेस के तकत्तुस को अगर आप पहाल नहीं करेंगे तो आने वाली नसले आप तो कभी माफ नहीं करेंगी आने वाली नसलों की जिन्दगी ख़द्रे में हैं आज पूचो हम जैसे मौल وिओ से तारी रखका त्रेव पर चलना मुश्किल होнов रहा है आज पूचो हम जैसे मौल وिओ से गलियों में निकलो तो वहिशत और तहषत का समा है नजन को नहीं समझा है मेरी कौम के बेटों ने मुहम्द रुसुल्लाग की रिसालत के वकार को नहीं समझा है मेरी कौम के बेटों ने शिद्धी की अक्बर का नारा तो लगाना अश्यक लिया है नगर शिद्धी की सदाकत को नहीं समझा है मेरी कौब के लालों ने हजदते उमर का नारा तो लगाया है नगर उमर के अदले के फलस्फे को नहीं पढ़ा है रे याद रखना याद रखना इसलाम तेरे कर्टूद से नहीं फैला है इसलाम बुजर्गों की आदा से फैला है इसलाम मुझरुगों की आवा आपसे हात उखा के बोलो सुभानला हाथ उखा कर हाथ उखा कर बोलो सुभानला दो पुछने के गरीब आजाओ आओ मैं तुमें रशा के एक कहानी सुनाता हो हضरत ए हसन भाई दौाओं के साथ मुलाज़ा फर्माये खता हो तो अता हो जाए रशा की सरजमीन मुलक रूची से कहते हैं अजीब हवा चली थी वहाँ की इस्तिराकी ताकत ने जब अपना पंजब उस जमीन पे गाड़ा उन लोगों का एक मिशन था उन लोगों का एक मकसद था किस तरीके से रशा से इसलाम को बाहर कर दिया जाए किस तरीके से इसलाम के बेटों के हाथों से कुरान छीन कर जला दिया जाए किस तरीके से रशा के मुस्लमानों के सीने से नभी की महबत का जो चराग चल रहा है उसको निकाल कर गुल गुल दिया जाए ऐसी सोच थी आपको हैरत होगी इदर देखिए मेरे भाई इदर देखो मेरा ये शायद कोई जूमला राएगा हो जाए तो मुझको अफसोस होगा मुझको अफसोस होगा ज़रा हाद उठा के बोलो सुभानला मैं आपके तारीख सुना रहा हो अगर हो सके तो आप जाकर लाइबरेरी खुदाबख्ष लाइबरेरी में पढ़िए के रूस में क्या हुआ हो सके तो आप किसी बावकार आली में दीन से पूछिए के रूस में क्या हुआ था हो सके तो आप जाकर जामे अमिलिया दिल्ली की लाइबरेडी में किताब निकालिये तब आपको मालूम होगा कि इसलाम के बेतों को किस तरीके से मारा गया रूस की सरजमीन पर मगर आप गोर फर्माएगे इतनी सक्सी थी इतनी सक्सी थी किसी के घर में कुरान का होना तो दूर की चीज़ है अगर किसी घर के सामने गली में भी कोई अरबिक वड़ दिख जाए तो उस घर वालों के सर को धर से अलग कर दिया जाए अरबिक वड़ देखने पर यहालत थी कुरान पर क्या होगा सोच सकते हैं मगर बरी हैरत की बात मैं आपको बताऊ कि वहान के लोगों ने वहां इसलाम के बेटों ने किस तरह कुरान की हफाज़द किया किस तरह के से स्लाम की हफाज़द किया तुम्हारे घरों में 不行 बारों याद रखना अगर तुम ये थे समखते हूँ कि हिस्तान में 25 क्रों मुसल्मान है कोई क्या कर लेगा तो अपनी भूल में मत रहना याद रखना कि इसलाम कभी खद्रे में नहीं रहेगा नगर मुसल्मानों तुम अपनी नसलों की सोचो तुम अपने भाईयों की सोचो कि तुम्हारे सीरों से की महबद निकल जाएगी तो नसलों का क्या होगा आपको मालूम है कि इसी उंदूलुस की सरजमीन पर मुसल्मानों ने कितने साल हुकुमत किया था वुलमा मौजूद है साथ सो साल तक मुसल्मानों ने हुकुमत किया था जिस सरजमीन पर इसलाम के बादशाहों ने साथ सो साल हुकुमत किया आज उस मुलके की हालत ये है कि एक भी मस्जिद नहीं है जिसके मिदारों से अल्लाहु अक्पर की सदा सुनने को मिले ये उस मुलके लिए हालत है जहाँ साथ सो साल आपकी हुकुमत रही है जा साथ सो साल आपने कामियाब लोगे परचम लहराते रहें एक कामियाब पलान आपको मिटाने के लिए हिंदुस्तान की एक दैशनकर्द तंदीम लेकर चल पड़ी है किस तरीके से इसलाम की बेटियों को आवारा बना दिया जाए किस तरीके से इसलाम के बेटों को लूट लिया जाए तीनी के परदों पर आप नहीं देख रहे हैं कि कभी दिलाग का मसाला उठाया जा रहा है कभी निकाह का मसाला उठाया जा रहा है कभी हलाला का मसाला उठाया जा रहा है कभी इसलाम के कानून से कैईवार किया जा राव है यह क्यों? अरे खड़ा की कस्म इसलाम के कानून में कभी कोई लचक नहीं है कौरानी तकद्स में कहीं से कोई कमी नहीं है मगर हमने अपनी बीवी को बी बीवी नहीं समझा इसलिए गेर उलिया उठा रहे हैं हमने अपने मुआसरे को मुआशरा नहीं बनाया आज जरुवत इस बात की कम है कि शरीयत बचाओं कॉनफरेंस किया जाए जरुवत इस बात की है कि अपनी कौम को शरीयत समझाओं कॉनफरेंस किया जाए शरी बचाने की बाद तुम करोगे अरे ये कौम है इसी हो गई आज की तारीख में कि जो कौम नारे लगा लगा कर तुम कहते हो कि इसलाम के खादिर सर कटा देंगे किस मूँ से तुम कहते हो कि इसलाम के बेट इसलाम के लिए सर कटा देंगे अगर इतने ही खेरत है इसलाम को बचाने की इतनी ही सोच है तो सर कटाने की बाद बाद में करना पहले जब मुखजी नजान दे तो सर जुकाने की सोच लेना सर जुकाने की सोच लेना इसलिए कि जो कौन सर जुकाना सीख जाती है तो पिरा लाह का रसूल फर्माता है तमादालिल्ला फरफाल्ला जो लाह के लिए जतना जुक जाता है लाह उसे उतना ही बड़का नारे तक्भीर नारे रिसालत आओ तुमें रशाजी कहानी सुना हुआ जिंदा बाद जिंदा बाद तो हाद उखा कर बोलिए कितने लुख सुभान अल्ला पूरा मजमब बोल दे सुभान अल्ला रशा की सर्रमीन है एक हजीब सोच है कि कैसे इसलाम के बेटों से इसलाम छिन लिया जाए कुरान देखा पूरे घर को जला दिया कहीं पर गली पूचे में अरबी लफ़ देख लिया तो उस घर वालों को काट के रख दिया यानि किसी दरीके से इसलाम का सुरज भूब जाना चाहिए तो फिर रशा की सरहत पर इसलाम का सुरज दिखना नहीं चाहिए नगर आपको हैरत होगी मेरे घरों में कुरान है इसलिए अभी अहमियत नहीं समझ रहे है तरह चल कर पलट कर देखो घर बनाने वालों ने घर बनाया नीचे ताखाना बनाया और ताखाने के नीचे आलिम को रख दिया हाफिज को रख दिया कुछ बच्चों को रख दिया अब बच्चे ताखाना में रहते और कुरान के हाफिज होते बच्चे ताखाने में रहते आलिम होते और जब इस्तिरा की फाउच जब रशा की फाउच तलाश करती कि सिलाम के किस बेटे के घर में गरान है तो जहां मदरसे चलते थे ताहगाने में जहां कुरान के तालीम होती थी तो उस तरावाजे पर इसलाम के बेटे लकलियों से इस तरह की अलमारी बना कर उसमें शराब की बोतले रख देते थे पीते नहीं थे रख देते थे ताके जब दुश्मन फौज आए तो वो ये समझें कि जो कौम शराब पीती है वो कौरान कहां से रखेगी जो कौम शराब की बोतल उठाती है वो कौम कौरान कहां से सीखेगी वो लोग देखते थे चले जाते थे दुश्मन फौज देखती थ चली जाती थी, कि यहां तो शराब का मामला है, यहां तो जामों मीना का मामला है, यहां तो पीने पिलाने का मौसम है, चलो यहां थोड़ी ही कुरान की तलावत होगी, मकर इस तरीके से बच्चे ताखानों में रहते थे, और कुरान के हाफिज होते थे, अधीस मुस्तफा के हाफिज होते थे एक हिंदोस्तान का टूरिस्ट सयाह उसी पिरियद में रशा पहुचा वो धूर रहा था नमाज का वक्त था तूरिस्टे के लिए कोई पाबंदी नहीं थी वो धूर रहा था कि कहीं नमाज पहलू एक वीरान सी मस्जित दिखी ये उसी में चला गया इसने पढ़ी आबादी के छोते छोते बच्चों ने एक अजनभी को नमाज पढ़ते हुए देख लिया नमाज पढ़ते हुए देखा नमाज पढ़कर जो निकला आबादी के बच्चों ने सलाम किया अपनी जुबान में सलाम किया और बात ही बात में पूछा कि आप मुसल्मा हां मैं मुसलमान हो तो एक बात कहूं आप मेरे घर चलकर चाई पीना पसंद करेंगे कि हम भी मुसलमान हैं तो जब घर गए, चाय पिलाया, चाय पिया उस टूरिष्टे ने, उस सयाह ने, उसके बाद बच्चों ने कहा, ए मेरे भाई, आपके पास कुरान है, आपके पास कुरान है, कहा कुरान है, छोटे शकले में कुरान है, कहा कुरान है, देखाओ तो सही, मैंने देखा नहीं है, मैं उसे चूमना चाहता हो जब दिखाया सद्री से निकाल कर उस सियाह ने खुरान को तो उन बच्चों ने लिया आखों पे रखा, सर पे रखा चूमा, आखों से आशू रहा थे कहा कि मम एश ए अजनभी सियाह मुझे खुरान याद है मुझे खुरान याद है अगर मुझे पूछो सुरे बकरा कहा है मैं बता दूँगा मुझे पूछो सुरे रह्मान कहा है मैं बता दूँगा मुझे पूछो कि कुलुल सुरे खलाश किसे कहते है मैं पढ़के सुना दूँगा मुझसे पूछा सुरह यू सुन क्या है मैं पढ़के सुना दूगा मगर ये बोलोगे कि कुरान में कहां पर है तो मैं ये नहीं बता पाऊंगा इसलिए कि हमने कुरान को देख कर याद नहीं किया है हमने हाफिजे कुरान से सुन कर याद किया है हमने सुनकर याद किया है आपको हैरत होगी थी कि अतनी बड़ी ताकत लगई थी अतनी बड़ी लगई थी दुश्मन तहरीक सर जोड़कर बैटी थी किस तरीके से रशा से इसलाम का खात्मा हो मकर उर्बान जाओ इसलाम के उन खैयूर्बेटों के होसलों पर जिन बेटों ने बाबन्तियों की बुनिया कर जमीन के देखादों में मदरसा खोलकर अपने पक्चों के सीनों में कौराणियाया को डाला था देख दिन वह भी आया कि जिस रशा ने इसलाम को निकालना चाहा था रशाट चूट गया इस्लाम की ममलकन निकल गई इस्लाम की संद्रण निकल गई इस्लाम का इलाका निकल गया हायाया यूरिशे दातार के अफसाने से पासबा मिल गए कावे को सर्थ खड़े ओके बिटा खड़े ओके सब लोग जबांदे वही Allah Akbar या रखो लगज जिन्दा बाद Allah Akbar हमनेशायत आज जो कुछ हो रहा है यह अपनी बढ़ मली का नतीज़ा है याद रखिएगा सिर्क नमाज पढ़ना भी मसले का हल नहीं नमाद पढ़िये और रब की बारगाह में अर्जी पेश की मौला सर जुका दिया है अब निकल रहा हूं रोजी की तलास में अब निकल रहा हूं इल्म की तलास में अब निकल रहा हूं यूनिवर्शिक्टों की तरफ अब निकल रहा हूं मदरसे की तरफ इसलिए के जब सर जुका कर निकलिएगा, तो खुदा फर्माएगा, मेरी रहमत जूम रही है, सर जुकाता रहा, आगे बढ़ता रहा, सज्दा करता रहा, आगे बढ़ता रहा, इसलिए के, इसलिए के, जो रब की बारगाह में सर जुकने लगता है, इस जजबे के साथ, उस सर को दुनिया की क कोई ताकत जुका नहीं सकती है, दुनिया की कोई ताकत जेर नहीं कर सकती है, आओ हम अपने नभी के खिलाग से प्यार करें, आओ हम अपने नभी के किरदार से प्यार करें, इसलाम कितनी तेजी से फैला, वक्त नहीं के मैं फैला कर बताओ, मगर अकल मंदों के लिए इशार काफी है तलहा साब कि बला सब्वर साब कि बला हुलमाई है ने सुन्त हज़रत असलम भाई जरा मुलाइज़ा फर्माईए का मैं बहुत समेट कर बोल रहा हूँ मेरे आका ने 40 साल की पाकीजा अमर शरीप में नुबूवत का एलान किया सामई हजरात एमार सीरीज की जानिब से ये प्रोग्राम आपके खिद्मत में पेश किया जा रहा है समात फर्माईए कितरे साल में 40 साल में आका ने नुबूवत का एलान किया पूरी उमर आका की 63 साल 63 साल नभी की पूरी जिन्दगी होल लाइफ और 40 साल में आका ने नुबूवत का एलान किया 40 साल तो नभी ने मक्के में गुदारा है बच्पन भी इसी में है लड़कपन भी इसी में है जवानी भी इसी में है पचीस साल की गबरू कडियल जवानी में 40 साला बेवा खधीजा से शादी भी इसी में किया 40 साल की जिंदगी है मेरे नभी की और अभी नभूत का एलान नहीं किया है 40 साल मक्के में गुजारते हैं आप दो आशरे में रहते हैं आपका बच्चा है आपका भाई है दो साल के बच्चे को तो कुछ भी नहीं आता वो रोवे गाएश से क्या मतलब है 4 साल 5 साल के बच्चे लडाई शुरू कर देते हैं 8 साल का बच्चा लडाई में और मामला धेला फेकर मारफीट करता है जब लड़का बड़ा होता है 14 साल, 15 साल, 16 साल, 17 साल, अब गैंगवार की लड़ाई शुरू होती है, गुरूब बंदी की लड़ाई शुरू होती है, इधर भी 10 लड़के 18 साल, 14 साल, 16 साल के होते है, और उधर भी 14, 15 साल के 10 लड़के होते है, तलवारे भी निकलती है, ला एक बच्चा बुराई करता है, एक लड़का बुराई करता है, 18 साल गुम्रे में बुराई होती है, मगर फुर्मान जाओ, उसी मक्गे में नभी ने 40 साल पेश किया है, बच्पन पेश किया, मगर कोई बुराई नहीं, आका का बच्पन लाजवाब है, आका का लड़क्पन लाजवाब है, आका की जवानी लाजवाब है, यहीं पर जमाली को बोले ने किये जासमते तो, कि जो नभी बईदाईश के चिन से लेकर 40 साल तक इतना बेदाग रहा हो, तो जो रेलाने नभुवत से पहिले उतना बेदाग रहा हो, नभुवत के इलान के बाद कितना बे यहें रहेगा, तो आल्यामा हजरत की जुबान में यहीं कहना पड़ेगा, वकमाल रूसन नक्षन जहां नहीं यही भूल खार से दूर है यही शिम्मा है के धुआ नहीं यही बोले सिद्रावाले चमने जहां के थाले सभी मैंने छाण डाले तेरे पाए का ना पाया तुझे यक ने यक बनाया सरवर कहूं के माली को मौला कहूं तुझे बागे खलील का गुले जेबा कहूं तेरे तो वस्वेय पे तनाही से है बरी हैरा हूँ मेरे शाह में क्या क्या कहूं तुझे आखिर नदा ने खत में सुखन इस पे कर दिया खालिक का बंद खलके का मौला कहूं तुझे आफा कहा कर दीदा अम मेरे बोता वर्जीदा अम बिस्यार खुबा दीदा हम लेकिन तु चीजे दीगरी या साहिब अलजमार वया सेयत अलबशर इन वजह कल मुनीर लकदनव और अलकमर ला युकिनु सनाओ कमा काना कोहू बातस खुदा बुजूर के तुई किसम मुक्तसर नाजवाब जिंदगी है रसूल की बेमिसाल जिंदगी है रसूल की अरे चाली साल तक आप का कहने जिन्दावाबं चाली साल तक किसीने मुकालपत नहीं किया जब नबी ने कहा पत्थरों के आगे हो एक आल्ला की वैध एदनीित का ऐलान करो मेरी रिसालफ का कलमा जब लो पत्थरों को छोड़ो कामियाब हो जाओगे जैसी एलाने नबुवत किया दुश्मनी शुरू हो पूरी काइनात में अल्ला हुआ अक्बर सब लोग जवाब दें भई या रसुल आल्ला जिन्दा बाद और या रसुल आल्ला जिन्दा बाद आल्ला हुआ पूरी काइनात अंशानियत एडिये पूरी काइनात अंशानियत में तन्हा रसूल की एक जाद है कि जिसके बच्पन पर कोई अख्तिलाफ ले जिसके लड़क्पन पर कोई उगली नहीं रखी गई चालिस साल गुजार देने वाले पर उगली उठाई जा रही है गोया दुनिया को अकलमन ये बोलेंगे कितना बड़ा बेवकुन उफेत कितने साल में नभी ने नभूवत का एलान किया हाथ उठा के सब बोले सब लोग बोलो ना भाई ताके कुछ याद करके घर भी जाओ कितने साल और बलादावास से कितने साल चालिस साल में आखा ने नभूवत का एलान किया और नभूवत के एलान के बाद तेरा साल तक मक्के में रहे कितने साल तक बहुत इंशालाब दिल्चस्पी से सुने मज़ा आ जाएगा कितने साल मक्के में रहे तेरा साल मक्के में रहे चालिस साल तक महबतों की दुनिया में रहे और एलान किया तो नफरश शुरू हो गई अबुजहल मुखालिफ, अबुलहब मुखालिफ, उतबा मुखालिफ, शैबा मुखालिफ मगर तेरा साल मक्के में जिन्दगी गुजारने वाले मुस्तफा की जिन्दगी देखो काटे बिचाए गए दुआ दिया, ओजुरी डाली जा रही है, दुआ दिया दुआ दिया, तेरा साल तक कभी नवी ने मारना तो दूर की चीज़ है, तमाचा देखाना तो दूर की चीज़ है, कभी नवी ने उमली तक नहीं देखाया, मगर यहीं पर जमालिय का वधिदे का पयगान देकर गुज़रेका कि जिस नभी ने एलाने नभूवत के बाद तेरा साल तक किसी को उंगली तक नहीं देखाया तो कोई नभी को कमजोर न समझे कोई नभी को पावर लेस न समझे जिस नभी ने नभूवत के एलान के बाद तेरा साल मक्ये में रहकर गालिया सुनी दुआ दिया पत्तर काये दुआ दिया, वो जुनिया डाली गई दुआ दिया, जुल्मे पर जुल्मे सहे दुआ दिया, नकर किसी को मारना दूर की चीद, उंगली तक नी देखाया, तो कोई नभी को कमजोर न समझे, अरे जिस नभी ने मक्के में रहे के, किसी को उंगली नहीं देखाया जब जब वुवकत जलाल आया तो उसी मक्य में आमना के बेटे ने उमली देखा कर चांद के सीना भार भी दिया सी अल्लावा पुला बाँ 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 अब फिर आपसे मैं बाते करूँ 40 साल में आका ने नोबुवत का एलान किया 13 साल तक मक्य मे रे 40 पलस 13 कितना हुआ 30 पन बोलो जदीशे कितना हुआ पूरा मझमा बोले पूरा मझमा हादुहर का बोले कितना हुआ 53 साल आका की पूरी जिन्दगी अब जंगहुनेयन का मारका सामने, अब जंगहुनेयन सामने है, दस साल में, इसलाम फैला, इसलाम फैला, इसलाम फैला और करीब आईगी, आका का वेशाल हो गया, आका दुनिया छोड़ गये, सिय्यतλειके अक्पर तश्रीफ लाए, आप 2 साल 6 मैने, 8 मैने, कुछ दिन खिलाफत की कुरसी पे रहे राउन पीकर में उसे 3 साल माल लो कि शिद्धी रहे आका ने 10 साल आका ने 10 साल हिद्रत के बाग के सूरज को आगे बढ़ाया है 10 सालर तीन साल कितना पूरा मजमब बोले कितना हब भाई साह PARLAL Nда 13 साल अब जब सिद्दीग का विसाल हो गया तो उसी कुर्सी पर सयदुना अमीरुलमुमिनी खलीफ़तु इसलाम इब मुस्लिमीन हद्दत अमर इब खत्वाब रजियल्ला अलहो तस्यूद लाए दस साल छे महीने कुछ दिन आप खिलाफत की कुर्सी पे रहे रौन फीगर में इसको 11 साल माल लेते हैं 13 साल और 11 साल मैं चुप रहूंगा आपको बोला तो तेरा और 12 साल में 24 साल 24 यार्स 24 साल में इसलाम इतने अगे बढ़ गया क्या कहले है जिननावाद पूरा मझमब अल्ल्स सम्था सुबहान अल्स वालिदाईं की महब्त का वास्ता है सुबहान अल्स तो वम्हान अल्स शाल में इसलाम इतना नाप्पेल गया क्या क्या बाइस लाग मझमब आपकी ग darum certification क्याक्ता है जंदा लहरा रहा है आधी दुनिया मात्र 24 साल में मुर्णी खैरान है कि एतनी टेजी के साथ दुनिया का कोई मजभ आगे नहीं पड़ा हुआ हजदते उमर की जिन्दगी पढ़ने वाले ने हजदते उमर खिलाफत की कुर्शी पर आए इसलाम इतना फैल गया कि 22 लाक मुर मिल पर हजदते उमर की खिलाफत का जंदा लहरा रहा था जब एक अंग्रेज मौर्णी ने हजदते उमर की जियूनी बायो किराफी का मुताला किया तो बड़ी हैरत से कहता है सादा जुम्ला है तनहाई में आशू भी वहाई ये और हजदते उमर की अजमत पर कुर्बान कि जाईए कहता है मुख के काश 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 इसलाम को एक उमर और मिल जाता है इए उमर तुझमें खुबी क्या थी ओमर तुझमें क्माल क्या था तो हजदते इमर कहेंगे जब तक नभी के बाजारे इश्के में नहीं पिके थे कोई कमाल नहीं था वही मेरा काउं था वही मेरा कबीला था और वही मेरा बाप खताब खताब लेका बेते उमर उटों को लाइन में लगा दो जब उटों को लाइन में लगा रहे थे तो कुछ आगे कुछ पीछे लाइन में रहने को तैयार नहीं तो खताब ने अपने बेटे उमर के चेरे पर जोरदार कमाचा रसीद किया था अब मारते हुए कहा था उमर के बाब खताब ने तो कैसा अरब का बेटा है जो उंटों को भी सभाल नहीं पाता है हदाते उमर जब कुछ दिनों के बाद नभी के हो गए और खिलाफत के कुरसी पे आए अब बेटृमुकंतस की तरफ सफर कर रहे थे उसी मैदान से घुजर हुआ रोने लगे रोने लगे रोने लगे हजदते उमर के गुलाम असलम हपशी कहते है आका अचानक क्यों रोने लगे अचानक आँखों में आशु क्यों आ गया तो सुनो जवाब अपने आका उमर का आका उमर कहते है जानते हो असलम यही वो मैदान है यही वो वादी है जहां बाप के कहने पर मैं उन्टों को जब ठीक करता तो उन्ट सम्हाल नहीं पाता और जबसे नभी की जुल्फे गिरहगीर का अशीर हो गया हो जबसे नभी की जुल्फे का शैदाई हो गया हो उमर तो वही है दिमाग तो वही है आख तो वही है हाथ तो वही है पाउ तो वही है मगर दिल बड़ सकी हो दिल बड़ा घनी हो गया है क्या मतलब का यही मैदान में कल तक उमर बाप के उंटों को नहीं सभाल पाता था और आज आका का इसा करम हुआ है कि उमर रहता है मदीने में और दर्याए ददला के किनारे भूकी मर जाए उमर उसको भी सभाल तक उमर रहता है मदीने में और दर्याए नील का पानी सूप जाए तो वहां के किसाल भूके मर जाएंगे तो अपने कल्ब के निपकी निग्ली वी रोश्नाई में अतनी टाकत दे देता है कि दर्याए नील में पानी की लहरे चाँ उमर रहता है मदीने में मगर मकाम नहावंद में इसलाम की फौज जीत रही है या हार रही है हारती हुई फौज को उमर मस्जिद नबवी से आवाज लगाता है तो शिकस्त जीत में बदल दिया करता है कल उमर बाब के उटों को नहीं सभाल पाता था और आज उमर का आलम ये है कहां मदीना और कहां मिस्र हम मिस्र के दरिया पर भी उमर की हुए मचलाँ महबच से बो सभानला हाथ उठा कर बो सभानला अब आईए ज़रा करीब आईए हज़त उमर का एक वाक्या सुनाता हूँ तकरीさん खंदे को अजयर आज़त ज़ते हैं अब आईए ज़रा देखें की जिंदगी का एक करिक्टर सुना होगा पढा होगा हर गुलेरा रंगो बुवे दिकरष हर फूल का रंग अलंग है महा का अलंग है मेरी खिदाबत के फूल का भी रंग अलग है महक अलग है उलमाई अले सुन्त की दौाओं का तालिब होकर मैं इस वाके को लिकर आगे बढ़ रहा हूँ देखिये उमर की जिन्दगी कैसी थी देखिये उमर के हालाग कैसे थे अरे नहीं नहीं उमर वही जलाल पेश करते थे जहाँ जलाल की जरूरती वरना उमर तो सरापा जमाल थे आओ जड़ा देखें राद की तनहाई है भू का आलम है शबे दैजूर के सन्नाते है राद में पूरा मदीना सो रहा है है और हजदते उमर 22 लाक पुरब्बा मील आधी दुनिया का वाली जाग रहा है जाग रहा है जाग रहा है क्यूं जाग रहे हैं आका हसन भाई ने तसवर में अपने आका उमर से पूछ लिया आका क्यूं जाग रहे हैं रात में आका तो आका जवाब देंगे सब सो गए हैं मैं इसलिए जाकर मदीने की गल्यों का तवाफ कर रहा हूँ कि देखू कहीं कोई भूका तड़ब तो नहीं मैं ये देखू कि कहीं किसी मजलूम की गर्दन पर किसी जालिम के पंजए जल्म और इस्तिब्दाद में अपना कब्ज़ा तो नहीं जमा लिया है मैं ये देख रहा हूँ कि कहीं किसी यतीम को किसी ने यतीम समझ कर सताने की कोशिश तो नहीं किया है रात में उमर टहल रहे है एक घर चे पच्चों के रोने की आवाज आई हज़ति अमर पहुचे दरवाजे को दस्तिक दिया अंदर से इसलाम की एक बेटी पर्दे की चाद़ ओड़ कर दरवाजा खोलती ही निकली क्या बात है क्या बात है क्यू रात की तरहाई में दरवाजे को दस्तिक दिया हज़ति अमर कहते हैं गोर से सुनना इस वाकिया को हज़ति अमर कहते हैं ए इसे इसलाम की बेटी, ये बच्चे रो क्यों रहे हैं? ये बच्चे रो क्यों रहे हैं? तेरे बच्चे रोते हैं, दिल मेरा तडपता है. क्यों रो रहे हैं ये बच्चे? कहा बच्चे भूके हैं, इसलिए रो रहे हैं. हज़त अमर ने कहा चूला जला कर रखिये चूला तुम जलाए हुए हो उस पर हनिया भी चली हुई है उसके बाद भी तुमने खाना बनाने में देर क्यों कर दिया वक्त से पहले खाना बनाया होता तो बच्चे भूख से रोते नहीं इतना सुनना तैसलाम की बेटी जलाल मे आ गई कहती है कुछ रहे दबतो बनाऊं सिर्फे चूला रोशन कर दिया है उपर देख ची चाहा दिया है ताके बच्चा ये समझे के खाना तैयार हो रहा है वरना घर में रोटी भी नहीं है घर में चावल भी नहीं है बच्चे रोएंगे रो रो कर ठक जाएंगे सो पर देखूंगी क्या ला रास्ता निकालता है कहते कहते इस्लीम की बेटी जलाल में आ गईी और हद्दति उमर सेखती है क्यामत के दिन उमर को च्छोडू की नहीं हाश्र में उमर को रब की बारगाहे अदालत में मुझरिम के घरे में खड़ी कर दूंगी छोड़ूंगी नहीं उमर की उमर को क्यों खलीफा बना था वो इतना सुनना था हजदते उमर के पाए मुबारक के नीचे से मानो जमीर की सक गई हो हदते उमर तेज कदमों से चले बैतुर्बाल पहुचे अपने गुलाब असलम को आवाज दिया असलम कहा हो असलम ने का हुजूर आपका गुलाब डियूटी पर है सोया नहीं है कहा असलम जल्दी से बैतुर्बाल का दर्वाजा खोलो कौन कह रहे हैं उमर कह रहे हैं कौन क मील के वाली के रहे हैं, 22 लाक मुरभा मील के वाली कुछ रहे हैं, दरवाजा खोलो अंडर गए अपना दो कंध्दा है, एक कंध्धे पर घी का करिशतर रखा, एक कंध्धे पर एक बोर्या रखा, खिताबत की जुबान में उस बोरिये में चावल भी है उस बोरिये में आता भी है उस बोरिये में लहसुन भी है उस बोरिये में मिर्च भी है उस बोरिये में मसाला भी है और इतने बड़े मुल्क का वाली एक कांधे पे घी का कनिश्टर और एक कांधे पे साबान का बोरिया लेकी बुरिया लेकर चल पड़े हद्दते असलम घुलामे उमर ने कहा आका अभी घुलाम जिन्दा है आप बोज न उठाए हद्दते उमर ने कहा असलम आज तो ये बोज मुझी को उठाने दो आज मेरा बोज को दूसरा नहीं उठाएगा आज का ये बोज मुझी को उठाने दो असलम जिद करते रहे असलम जिद करते रहे जब जिद बढ़ गई तब हद्दते उमर कहते मेरा बोज उठाओगे आलिम है तो वो भी सुने पीर है तो वो भी सुने मुकरिर है तो वो भी सुने शायर है तो वो भी सुने अधीब है तो वो भी सुने दौलत मन है तो वो भी सुने मोहताज है तो वो भी सुने किर्फे हलवा माना खाने से काम नहीं चलेगा जरुवत इस बाप क्यान पड़ी है कि फिर से हम सूखी रोटी की रस्मे कोहन को ताजा करें हम उनी पुरानी रस्मों से अपने आपको जोड़ कर फिर से कामयाबियों का समंदर जारी कर सकते हैं महबच से पुरा मजमा बोल दे सुभान अल्ला हाथ उठाकर हाथ उठाकर हाथ उठाकर आप देखिए हज़दते उमर की जिंदगी का ये हिस्सा आज तो ये b Cause मैं ही उठाऊंगा असलम ने जब जित किया तो हज़दते उमर कहते हैं कहा कौन सी शर्ट है कहा शर्त ये है कि जिस तरह तुम मेरा जिस तरह तुम यहां मेरा बोज उठाने की बात कर रहे हो कियामत के दिन भी मेरा बोज उठाना पड़ेगा कियामत के दिन भी मेरा बोज उठाना पड़ेगा कियामत के दिन भी मेरा बोज उठाना पड़ेगा जब हद्दत अमर ने कहा कौन अमर आका फरमाते हैं अमर फिल जन्न उमर जन्नती है वो उमर फर्माते हैं तो गुलाम ने जो कहा वो सुनो असलम कहते है आका उमर यहां जितना बोज उठवाना है उठवा लिए यहां जितना बोज उठवाना है उठवा लिए जजाब बिबागते सबब वहां तो सब को अपने किये का हिसाद देना वहां तो सबको अपने कर्टूत के बजला मिलेगा हज़ते उमर की आँखों में आसू आ गए रोने लगे फटटट कर और रोकर कहते है असलम जब वहां बोज नहीं उठा सकते तो यहां भी बोज मत उठाओ यहां भी बोज मत उठाओ चल पड़े चल पड़े फिर से दर्वाजे को दस्तक दिया फिर से इसलाम की वही बेटी निकली क्या बात है फिर आ गए कहा बच्चे भूके थे ना मुझसे बरदास्ट नहीं हुआ मैं लेकर आया हूँ 22 लाग मुरब्ब मील आधी दुनिया का वाली खुद से चूला रोशन करता है खुद से चूला रोशन करते हैं और जब आग नहीं निकलती है तो रिवायत में है कि अपने मुझ को जुका कर चूले कि मुझ के करीब ले गए और जूर से भूक मारा तो इतना धुआ निकला कि हज्दते उमर की तारियों से भी धुआ निकले लगे उसके बाद खाना बनाया बच्चों को जगाया बच्चों को उटाया प्यार से खिलाया भूके बच्चे थी जब खाने लगे कुछ मुश्कुराने लगे शिकम सैर हो गये और मुस्कुराने लगे जब बच्चे बिलकुल खुश हो गए हज़ते उमर ने अपने दोनों हाथों को पाउं बना लिए और घोड़ा बन गए घोड़ा बनकर कहा बाबू मेरी प्रीट पे सवार हो जाओग बच्चा प्रीट पे सवार है हज़ते उमर घोला बने हुए हैं हज़ते उमर घोला बनकर घूंते हैं बच्चे मुस्कुराते हैं तसवर में हज़ते ताज औरंगा बादी ने कहा आका उमर घोला बनने की क्या जरूरत थी बच्चे तो खुश हो गए थे तो आका उमर जवाब देंगे ये बच्चे जितना रोए हैं, रोने की वज़ा मैं हूँ, रोने की वज़ा मैं हूँ, इसलिए मैं चाहता हूँ कि जितना मेरी वज़ा से रोए हैं, बच्चे उतनी ही मेरी वज़ा से हसने लगे, बच्चों को हसाया, बच्चों को पीट से उतारा, चलने लगे, इसलाम की बेटी से कहते हैं, ए इसलाम की बेटी, मेरी एक बात सुनोगी, हाँ बोलो, सारी बात सुनोगी, एक बात सुनो मेरी, मेरी सुनो, का क्या सुनो, का उमर को माफ कर दो, इसलाम की बेटी कहती है, उमर को माफ नहीं करूँगी, खलीफा तो तुम्हे होना चाहिए, मैं उमर को म माफ नहीं करूंगी, माफ कर दो उमर को, माफ कर दो उमर को, तनहा रहता है उमर, मक्का देखना पड़ता है, तनहा रहता है उमर, मदीना देखना पड़ता है, तनहा रहता है उमर, बसरा देखना पड़ता है, तनहा रहता है उमर, बैतल मुकद्दस देखना पड़ता है, त लीफा तो तुम्हे होना चाहिए, का अच्छा मुझसे खुश हो, का तुमसे मैं बहुत खुश हो, का मेरी खुशी के लिए माफ कर दो, इसलाम की बेटी मुश्कुराती है, और कहती है, माफ तो कर दूँगी, मगर ये तो बताओ, कि उमर तुम्हारा लगता कौन है, उमर त इसलाम की बेटी, तेरा मुझरिम उमर, जिसे कियामत के दिन, रब की बारगाहे अदालत में, मुझरिम के कटगड़े में खड़ा करने का एरादा रखती है, वही मुझरिम उमर तेरे सामने खड़ा है, वही मुझरिम उमर तेरे सामने खड़ा है, इतना सुनना था, इसला की बेटी रोने लगी और रो रो कर कहती है हाँ हाँ खलीफा तो तुम्हें ही होना चाहिए मैं कहना ये चाहता हूँ क्या आज हमारे पास ऐसा किरिक्टर है हम अपने पॉड़ोसी जरीब का कितना खयाल लगते हैं यह हमें सोचना होगा हम अपने व्यतीम अपने महले के यती कितना खयाल लगते हैं यह सोचना होगा और जब तक इन सब चीजों को नहीं अपनाओगे कामियाबियों की लकीरों पर तुम्हारी सोच की गारी नहीं चल सकती है इसलाम के बेटो इसलाम से अपना रिश्टा जोड़ो मैं दो मिर्ट में क्वाक्या सुना कर अपनी बात हम कर रहा हूं पूरा मचमचर हाथ उठा के बोले सुभान अल्ला ज़रा जी लगा के बोलो सुभान अल्ला आओ जरा इसलाम की एक कहानी सुनाता हो बहुत मशूर कहानी है फिर मुझे सुनीजिए आका बेटे हुए हैं सहाबा की अंजुमन है एक साहब आये अचानक कहते है दौा कीजिए मेरा बेटा गुम हो गया है मेरा बेटा नहीं मिलता है आका दौा फरमाईए गोया उस आने वाले का अकीदा था कि जब कोई रास्ता निकल जाएगा नभी से तालुकान कर लो रास्ता निकल जाएगा आका ने सुना दौा के लिए हाथ उठाया अभी दौा क जहाद उठाकर समेटा भी नहीं था कि एक साहब ने कहा आका इसके बच्चे को हमने फला मैदान में कुछ बच्चों के साथ खेलते देखा है तवज्जों चाहूं आपकी अगर इसी में किसी का बेटा गुम हो जाए अगर इसी का बेटा गुम हो करें तुम्हारे बच्चे को तो मैंने देखा है कहा देखा है कहा कि यहीं से दो किलो मीटर पर एक मैदान है वह बच्चा खेला और कई बच्चे सच बताईए का वो बाब रुकेगा नहीं रुकेगा जल्दी से भागे का उस मैदान की दरफ शायद मेरा बच्चा वहां से कहया अँग नने निकल जा बच्चे को पकड़ो इसी तरीके से आप समझे आका ने जब दुआ किया एक साहब ने कहा कि आपका बच्चा तो फला मैडान में खेल नहाँ है इतना सुनना तो वो तेजी से जाने लगा आका ने कहा हूँ जाने वाले रुक जा नबी ने कहा रुख गए सुन तेरा बच्च अब कहीं जाने वाला नहीं है वही मिलेगा बोलो ला सुभान अल्ला अल्य हाथ उठा के बोलो ला सुभान अल्ला वही मिलेगा वही मिलेगा वही मिलेगा मगर एक बात याद रखना हाँ यारसुलल्ला फरमाईए वहाँ पर कई बच्चे होंगे तो बेटे को बेटा कहके मत बोलाना बेटे को बेटा कहके मत बोलाना नाम लेकर पुकारना बाप ने कहा यारसुलल्ला मेरा बेटा है बेटा कहके पुकारू या नाम लेकर क्या फर्गे पढ़ता है या रसुनल्ला तुवाका ने फर्माया कि जहां तेरा बेटा खेल रहा है और भी दस बच्चे हैं तु कई दिन का बिछड़ा हुआ है बेटे को देखेगा तडब जाएगा मचल जाएगा लेजे में मिठास आएगी बड़ा दर्द होगा बड़ा और बेटे को बेटा कहके पुकारोगे तो हर कोई बेटा है सब मुल्ण के तुझे देखेगा सब मुल्ण के देखेगा अफर्म बच्चे देखेंगे की एक बच्चा है जो जो दोड़ा कर जारहा अपने बाप की तरफ तो जब तुम नाम लेकर पुकारोगे तो सिर्फ वही मुलके देखेगा जो तेरा बेटा होगा जो तेरा बेटा होगा अब बेटा कहके बेटा कहके बोलाओगे तो सब मुलके देखेंगे तो बेटा कहके मत पुकारना नाम लेकर पुकारना क्यों या रसुल अलाह सो का मुम्किन है कि दस बेटे हो तो कोई बेटा यतीम भी हूँ किसी का बाप नहो अकर दो बेटा कहके पुकारेगा यतीन गडिल तड़ पेगा का आज मेरा भी बाप होता तो नाजोक को ता प्यार से बुलता यसी तरह कलेज्ये लगाता देखने इसलाम कि तालीम के नदाख़ा कब, कितनी महपतों से इसलाप प्यल्ब, कितनी महपतों से इसलाप, कटना नाजुद बिल देता है आपको. कभी आप ने सोचा है, अगर आपका पुडोशी घरीब है, आपका मिज़ाज है कि हम गोष्ट ऎखाएं. आपका पुरोशी गरीब है वहाँ गोश्टे का इंतिजाम नहीं है तो शरीयत का मिजाच का है इसलाम का तकाजा क्या है तो या तो आप गोश्ट उस वक्त मनाईए जब गरीब के बच्चे सो गए हो जब गरीब के बच्चे सो गए हो इसलिए कि अगर गरीब के बच्चों सूम लिया गोश्टे की खुश्बू वो अपने गरीब बाप से कहेगा बाबा मुझे गोश्टे चाहिए वो गरीब तडब के रह जाएगा कि मेरे पास पैसा नहीं है तो अपने बेटी को गोश्ट नहीं खेला पा रहे हैं मगर जब बच्चे सो जाएंगे तब गोश्टे बनाओगे तो बेटों का दिल नहीं तरपेगा जब बेटों का दिल नहीं मचलेगा तो बाप का दिल भी नहीं तरपेगा और अगर तुझको लगता है कि अभी ही बनाना है तो फिर इस तरीके से बनाओ के शोर्बा जो बना रहे हो जो शोर्बा डाल रहे हो तो उसमें थो पानी का जो छोरबा है उसको निकाल का दो बोटी डाल का पहले गरीब पड़ोसी को दे दो ले अपने बच्चे को खिला दे ले अपने बच्चे को खिला दे कितना नासुक इसलाम तुम्हें दिल देता है काश हमने अपने मुआशिरे को इसी दरीके से आगे बलाया होता काश हमने अपनी सुसाइची को इसी उजाले में आगे बलाया होता तो आज हम शीरो शकर बन कर रहे होते आज हम बढ़ गए किसी चीज़ में ये नहीं कहा गया कि पौरोशी को देखना खान है पर उसी को देखना अंसारी है और उसी को देखना मनसूरी है नहीं नहीं यू तो स्यद भी हो, मिर्जा भी हो, अफगान भी हो तुम सभी कुछ हो बताओ कि मुसल्मान भी हो तो तो अपने घरों से इस असभीयत की जंजीर को निकाल फेको कोई खान है, कोई अंसारी है, कोई मन्सूरी है, कोई सैजित है, कोई शेख साथ है, जब तक तुम अपने मुआशने से इस सूवर को नहीं निकालोगे, जब तक तुम अपने मुआशने से बद्फिक्री के इस हरान को मारके नहीं निकालोगे, जब तक तुम अपने कबीरे स इस फ़क फिकरी के शैटान को नहीं भड़ाओगे तो याद रखना हिंदुस्तान में तुम जी नहीं सकोगे हिंदुस्तान में तुम सांसे नहीं ले सकोगे इसलिए आए खाजा के इंदुस्तान में रहने वालो आस से के फैसला करो कि हम स्जिद नहीं देखेंगे हम शेख नहीं देखेंगे हम खाल नहीं देखेंगे हम अंसारी नहीं देखेंगे हम मर्जूरी नहीं देखेंगे हम पठाल नहीं देखेंगे ला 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 जमीगिन अला अरभीगिन ला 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 जमीगिन अंझारी पर फद्जी तो तक्वे की बुलियां पर है तक्वा जिसके पास होता है वही वाहosa छब आप पर अपर या रसुल आप पांच वक्त की नमाज परो अब फिर जड़ा सा सोच लेना स्लाम फेरने के मात कि तेरे बगल में अलसारी है कि मरसुल सुल्ड तेरे बगल में कोई पठाने ये संगित नहीं तुमने सज्ड़े में सर जुगा कर एक सफ में खड़े होकर बता द जाए कि जब बहमूद और आयाज एक सब्पे खड़े हो जाते हैं तब जब कोई बंदा बंदा नमाज नहीं रहता है तो रब की रहमत कहती है पुवत इश्के से हर पस्ते को बाला कर दे दहरे में नाम मुहंम्मद से उचाना तारा ए तक्बीर नारा ए रिसाला जासे जा अगर तेरा बाप जात बात की बात करें बाप का इस्तिराम करना मगर बाप की ये बात मत मनना अगर तेरा दादा जात बात की बात करें तो दादा की इस्ज़त करना मगर दादा की ये बात मत मनना इसलिए कि बड़े अजीब दौर से गुजर रहे हैं और आप अपने जजा की सोच को लेकर का कि चलो नमाज परो, नमाज परो तो सोच लो कि नमाज तुमसे क्या माँग रही है, बात नमाज कीा आई तेक वाकिया सुनाता हो, सुनातों पाथ बिड़ा आप मेरा सपोर्ट करेंगे, बात बड़ा और सपोर्ट करेंगे, हाद उढ़ा कर बो सुभानला, हाद उढ़ा कर बो सुभानला, अपने भी है नाराज तो बेगाने भी नाखुश, मैं जहर हला हल को कभी कहना सका कन, मैं अपने मस्जिद हुना तहजीद का फर्जन, चीते का चिकर चाहिए शाही का तजस बोल रहा हूं, शायद आपकी तबीयत उक्ता ना जाए, बस इस वाकिया को जी लगा कर थोड़ी देर के लिए सुन जीजिए, बस जिदे नबवी है, हद्दे उमर का दौरे खिलाफत है, इसलाम की एक बेटी है, पर्दे की चातर ओड़ कर घर से निकलती है, जब जब घर से निकलती, इसलाम का एक बेटा दूर तक इसलाम की बेटी का पीछा करता, उसकी नजरे ताकुब करती, एक इसलाम की बेटी को जलाल आ गया, और इसलाम की बेटी ने का तुझे मालूम नहीं, मैं इसलाम की बेटी हूँ, तुझे मालूम नहीं, उमर का दौरे खिलाफत ह अपनी नजर की शडारत को अपनी किरदार सरों को वरना हर्दते उमर की बारगाहे अदालत में शिकायत कर दूंगी तो तेरे जिसमें के चमले चमलियों की धजिया उन जाएंगी बोलती रही इसलाम की बेटी सुनता रहा इसलाम का बेटा जब बोड़ी बेटी चुप हो गई ते इसलाम के बेटे ने कहा मैं बहुत सुन चका, बिल्कुत तुम सही बोल नहीं हो, मगर क्या कहूं, दिल अपना हो के गयर से रखता है साजबाद, समझा के ठक चुका हूं, मगर मानता नहीं, मैंने बार बार समझाया, अपनी नजर को के नजर जुकी रा, मगर ये मानती नहीं है, आँ जुकी रा, मग अगर तुम कहो बीवी बनने के लिए ये शर्ट रखो कि आसमान से तारे तोलाओं तो मैं तेरे गलियों में तारा महल की लें लगा दूँगा, मगर तुम मेरी बीवी बन जाओ, तुम मेरी बीवी बन जाओ, अगर तुम ये शर्ट रखती हो, कि तुम मुझको शोहर बनाओ इस शर्टे पर, कि मैं तुम्हारे लिए, मैं तुम्हारे लिए, चांद की जमीन पर घर बलाओ, तो मैं इसके लिए भी तैयार हो, अकर तुम ये शर्टे रखो, कि मैं पहार काट के दूद की नहरे जारी कर दूँ, तो मैं इसके लिए भी तैयार हो, अकर तुम मेरी बीवी बनाना चाहते हो, हाँ बनाना चाहता हो, तो सुनो एक काम करो, मुझको बीवी बनाने के लिए तुमको आसमान से तारे नहीं तोड़ने होगे, तुझको मेरी मुझको अपनी बीवी बनाने के लिए चांद के सीने पे घर नहीं बनाना होगा, अपनी बीवी बनाने के लिए तूट की नहरे जारी करना नहीं होगी तो क्या करना होगा एक काम करो हज़ते उमर के पीछे मस्जिद नभवी में 40 दिन कंटिन्यू नमाज पढ़ो तुम 40 दिन कंटिन्यू नमाज पढ़ो तुम 40 दिन कंटिन्यू नमाज पढ़ोगे मैं खुद तेरे हरम में तुलहन बन के दाखिन हो जाओंगी मैं खुद तेरी बीबी बनने को आ जाओंगी इतना सुनना था चल पड़ा लोटा लिया पानी गिया वजू किया नमाज शुरू मजड नबवी में अजान हुई सुभे की नहीं बेटा उट गया मा भी हैरत में के बेटे में तेरी चेंजिंग कहां से आ गई इतना बदलाओं कहां से आ गया गालीब चचाश की रूख से माज़त के साथ ऐख के लोटा उठा है पानी भरा है वजू किया है नमाज शुरू हो गई पांच दिन हो गई, दस दिन हो गई, बिस दिन हो गई, तिस दिन हो गई, पैस दिन हो गई, उन तानिस दिन, चार वक्ते की नमाज हो गई कितने वक्ते की नमाज बची उंगली दिखाओ कितने वक्ते की नमाज एक वक्ते की नमाज बची इधर इसलाम का बेटा चला इधर इसलाम की बेटी ने भी वजू किया वो सल्ला बिचाया दो रकत नमाज नमाज के बाद सलाम फेर कर हाथ उठाती है करती है मौला वो मेरी वो मेरी तलब की राह में निकला था मैंने तेरी तलब में लगा दी अब अगर मेरे मुकतर की लकीर में शोहर बनना उसी को है तो जैसा निकला है वैसा ही रखना जब तक पूरा मजमख सुभानाला नहीं बोलेगा मैं हाथ हिलाता रहूंगा अभी तक पूरा मजमख नहीं बोल लहा है सुभानाला इस टेश पर बेटेवे पर एपनी बेरादरी के लोग भी थोड़ा सा समर्फंगा हाथ बढ़े पूरा मजमख उठा के बोले या रसूल आला, या हबीब रल्ला, या नबी रल्ला, निकला इसलाम के बेटी वहां खेली है, जाप पहले इसलाम का बेटा इंतिदार में खड़ा रहता है, निकलेगा मस्द नबवी से आएगा, खड़ी है, हाँ निकला, आ रहा है, मारे हुशी गया आख बंद हो गई वो आएगा मुझसे कहेगा आखें खोलो मैं देखो वादा पूरा करके आया हूँ चलो मस्जिद नवी में निकाह पढ़ ले यही कुछ सोच रही थी इसलाम की बेटी सोचते सोचते कुछ देर हो गई इसलाम की बेटी सोचती अभी तक आया क्यों नहीं अभी तक आया क्यों नहीं जब आँख खुली तो क्या देखती है वो आया भी चलांभी गिया मिलां भी नहीं रहे नही और चला गया, इसलाम की बेटी ने वाज जाने वाले, अरे मुल कर देख, तेरी दुनिया यही पर है, तू कहा जा रहा है, तेरी चाहत की बस्ती यही है, तू कहा जा रहा है, तेरे हुच्छने की दुनिया तेरा इंतजार कर रही है, तू कहा जा रहा है, इसलाम के बेटे न इसलाम की बेटी, तेरी रहलुनाई नहीं बूलेगे, अरे मैं तो तेरे हुसने की तलब में आ गया था, मैंकर तूने उमर के पीछे फेज़ दिया, मैं 10 दिन नमाज पढ़ता रहा, तेरा खयाल रहा, 15 दिन नमाज पढ़ता रहा, तेरा खयाल रहा, 20 दिन नमाज पढ़ता के निकला हूँ तो अब तेरा ख्याल लगी है अब तो रब की तजली का ख्याल है अब तो रब के चल जल था बनन नदेगार या रब करें प्युद्ध देने जेखिए जमात आ खिल को मुद्धित अप्यस अब की उपसूफी पीर तरीकत हज़ते अल्लामा मुफ्ती ताइर हुसेद 22 अमद्द जिल्लाली आलमाना कर्रोफर फकीहाना तेवर और इल्मी तंतनो तंतरा के साथ मिम्बर नूर की तरफ मिम्बर नूर की तरफ तश्रीब आ रहे हैं आप हज़राद बैठे रहेंगे हम स्टेश के उलमा खड़े होकर अपने स्कडावर आलिम इदीन का इस्तिक्वाल करेंगे आप लोग खड़े रहेंगे आप लोग सब बैठे रहेंगे आप लोग सब बैठे रहेंगे आवाज बलंद कीजिए नार आ आ रिसालत मनाजर एहल सुनत मफक्किर इसलाम हदरत इल्लाम मुष्टी ताहिर हुसाइन साफ इल्लाम इसमाही बहार मदीना कॉंफरेंस अल्माए अहले सुन्नत तश्रीव खें हजरत के चेरे जेबा का दिदार करें और थोड़ी ही देर के बाद खानका है बैतलानवार गेवाल वीघा की दो बावकार मशीखत की पाकीजा चादरों में लिप्टे हुए चेरे मिम्बरे नूर पर जल्वागर होंगे खूसिचान के साथ पीरे तरीक चचैप चादर मदद लुलाली पीरे तरीक चचैप चादर ₦ बिलुलाली बस दो से तीन मिनट हाथ उठाकर अजाज़त दीजिए मुश्कुरा दीजिए मुश्कुरा कर बोलिए सुभान आल्ला अब जही पर इसलाम की बेटियों से मैं कहूंगा इसलाम की बेटियों अगर तुम्हारे महले का कोई जवान मुबाइल की रंगीनी दिखला कर कबड़े की चमक तेखला कर गारी के टेपड़काप को तेखला कर अपनी महापक की जुल्मों जुल्मों के जुल्मों तर्षिकार करना चाहे तो इसलाम की बेट्रियों तुम भ्लक करका ही देगा ये नावादा का एक सिंगल चेचिस का मौलवी आया था उसने मेरी आखें खोल दी है तेरे मुबाइल की रंगिनियों में आने वाली नहीं तेरे पैसे की चमक तमक में मैं आने वाली नहीं अगर तु चाहता है कि मैं तेरी बीवी बनू तो मुबाइल मत दिखला पैसे मत दिखला, परोपटी मत दिखला, जमीन जायदाद मत दिखला, बैक बैलेंस मत दिखला, हो सके तो आबादी की मस्जिद का नमाजी बन जाओ, तू नमाजी बन जाएगा, मैं तेरी बीवी बन जाओगी, और कहा है वो बाप, जा अपनी बेटी के लिए द्रामा, जुन्डो, के मेरा दामाद इंजिनियर तो हो, मगर नमाजी बी, मेरा दामाद दोक्तर तो हो, मगर नमाजी बी, इसलिए मैं बोलना हूँ, के इंजिनियर शराबी हो सकता है, दोक्तर शराबी हो सकता है, बालिष्टर शराबी हो सकता है, मगर जो नमाजी होगा, वो अभी नहीं हो सकता है, इसलाम के बेटों, इसलाम के शहज़ादों, अपने जिंदगी की किताब को आका की सीरत से मुनवर करो, इनकिलाब लाओ अपनी जिंदगी बें, अपनी आबादी के उलमा के पाज जाओ, अब पूछो कि आका मुश्कुराते कैसे थे, पूछो आका ख शूले रहमत की जात हो और जहां कुराने मुकद्द जैसी किताब हो वो कौम कभी तबाह नहीं हो सकती है शर्त ये है कि हम अपने आका को आइडियल बनाएं और कुरान को हर मैदान में रहनुमा बनाएं जब ये जिन्दगी होगी तो वला तहनू वला तहजनू वंतमुलाला इ्ल्कुलत मॉमिनिय फिर तुम्हे गम करने के कुछ भी जरूध नहीं है फिकरे करने की जरूत नहीं है जब तुम इमान वाले हो तो फिकरे क्या करना है तुम जिधर भी चलोगे टेवर ये होगा कि देवर ये होगा से कलाम पैदा कर तेरा तरीद अमीरी नहीं फकीरी है खुदी नबे गरीबी में नाम पैदा कर अल्लाहम मुसल्मानों को आका के किरदार से अपने आपको रोशन करने की तौफीद बखशे मेरी गुफटगों में कहीं से कोई सब्कते लिसानी घलती खामी भूल चूक हो गई हुए लोगों ने शुरू में सलाम का जवाब नहीं दिया एक मौका दे रहा हूँ फायदा उठा लीजिए असलामु आलेकूम